Good morning, welcome to our intellectual quality or learning platform तो हम अपने डेली केंटेफेट सीज की और आगे बढ़ते हैं उससे पहले कुछ मोटिवेश्मन कोर्स के बारे में जानेंगे अगर आप सही हो तो कुछ सही साबित करने की कोशिश ना करे बस सही बने रहो गवाही खुद वक्त देगा आपको निरंदर परियाश करते रहना है कोई भी आसपास के लोग आपको कुछ भी बोले उससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए क्योंकि सफलता ही उन सब को जवाब देदेगी इसी के साथ हम अपने डेली केंटेफेट सीज की और आगे बढ़ते हैं तो आप सभी लोग हमारे टेलिग्राम ग्रूप पर जो जाएगा यहाँ पर आपको सारे फीडिया प्रोवाइड होंगे हमारे यूट्यूब सेशन के तो चलिए 11 दिसम्बर 2023 के सारे करेंटेफेट को डिटेल में कवर करेंगे तो वीडियो के अंतक बने रहिएगा निम लिखित में से कौन सा देश अब चीन की बिल्ट एंड रोड पहल का हिस्सा नहीं है तो राइट अन सो जगा इटली इटली हाली में रिमूव हो गया है विड्रो कर लिया है चाइना के बिल्ट एंड रोड इनिशेटिव प्रोग्राम से तो जानते हैं अखिर क्या है पॉइंट्स जो इटली ने रिमूव कर लिया चाइना के बिल्ट एंड रोड इनिशेटिव प्रोग्राम से फिर से बनाने के लिए जरकों, पूलों और बंदरगाहों जैसे बुन्यादी धाचे में बड़े पैमाने पर निवेश का प्रस्ताव करती है यह महत्पून प्रदोग्यों की और बुन्यादी धाचे पर चीन के नियंतरन को लेकर अमेरिका को चिंताओं के बावजूद 2019 में इटली इस कारेकरम में भाग लेने वाला प्रमुक पश्चिमी देश बन गया था तो हाली में 2023 में इटली ने विड्रो कर लिया है चाइना के बिल्ट एंड रोड इनिशेटिव प्रोग्राम से तो राइटन से जगा उजवला हाली में फर्स्ट इंडिय एडिशन अफ खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 आयोजन हो रहा है नई दिल्ली में तो इसका सुभांकर क्या रखा गया है मैसकोट तो उजवला रखा गया है जिस तरीके सा आप इमेज में देख रहे हैं तो यह है मैसकोट खेलो इंडिया पैरा गेम्स का नई दिल्ली में आयोजित एक महतपून कारेकरम में केंद्री युवा मामले और खेल मंत्री स्री अनुराग सिंग ठाकुर ने पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 के लोगों और सुभांकर का अनावरन किया इस एतिहासिक अफसर पर प्रख्यात एटलीट और पैरा एटलीट की उपस्ति थी मौजूद थी जो भारती खेलो में शमावेशित और मानेता की दिसा में एक महतपून कदम था इस समारहो के दोरान अधिकारिक शुभांकर उजवला गौरईया का अनावरन किया गया दिली के गौरब के प्रतिनी दित्यों करते हुए यह चोटी गौरईया जिर शंकल्प और शाहनुभूती का प्रतीक है तो यह पहुंच चाद रखिया है कि हाली में नई दिली में होने वाली फर्स्ट एवर खेलो इंडिया पैरा गेम्स जिसका सुभांकर क्या रखा गया तो उजवला रखा गया उजवला क्या है तो गौरईया का एक प्रतीक है नेक्स चलेंगे क्षवाननद भारती मामला निम लिखित में से किस सिधान से संबंदित है तो राइट जिवा थियोरी ओफ बेसिक अस्ट्रक्चर पर केशवाननद भारती केस रेलेटेड है तो जानते हैं आखिर यह न्यूज में क्यों आया है तो इसका न्यूज में आने करन यह है कि यह 50 साल of the unprecedented case of केशवाननदी भारती and doctrine of basic structure यानि इसके जो रेलेटेड केस थे उस केस का 50 year complete हो गया है तो जानते हैं क्या है था थियोरी ओफ बेसिक अस्ट्रक्चर रिट याची का सिबिल 135-1970 जिशे केशवानन भारती निर्ड़े के रूप में भी जाना जाता है भारत के सर्वोच नियाले का एक एतिहासिक निर्ड़े था जिसने भारती संविधान के मूल सरचना शिधान को रेखांकित किया था इस मामले का मौलिक अधिकार मामले के नाम से भी जाना जाता है तो आखर ये क्यों नियूज में था तो किश्वानन भारती जज्मेंट के दौरा में ये बताया गया था भारती संविधान में कोई भी संशोधन होगा तो इसका मूल धाचा चेंज नहीं होगा यानि fundamental जो करतब्ब्य है कोई भी संसोधन होगा कोई भी amendment होगा तो भारती संसोधन में भारती constitution में सम्विधान का कोई भी मूल धाचा चेंज नहीं होना चाहिए ता यह था किश्वा नंदन भारती का इसका 50 यह कंप्लीट हो गया इस जज्जमेंट का तो इसलिए इसको न्यूज में फिर से आया है नेक्स चलेंगे question number four में हाली में आयोजित मौजिक नीती समीती में विद्वर्स 24 के लिए और बी आई की वास्तविक GDP व्रिधी का अनुमान क्या है तो राइटेंस जगाला 7% 7% अनुमान लगाया गया है monetary policy committee के दौरा कि RBI का GDP growth projection financial year 2024 में होने वाला है 7% तो चलिए इसके points के बारे में जानते हैं भारती रिजर्ट बैंक RBI के गवर्नर सक्ति कांध दास ने वित्य वर्स 2023 की पांचवी मौद्रिक नीती का अनावरं किया इसके साथ RBI ने अपना अफेक्शित रूख और निती गत दर्रे अपडवित रखी है RBI की मौद्रिक नीती समीती MPC ने दिसंबर की बैठक के बाद सर्व शमती से रेपो दर्कों सारे 6% पर अपड़िवर्तित रखने का निन्य लिया है ये points चाद रखेया कि जो रेपो रेट है वो change नहीं हुआ वो 6.5% पर बना हुआ है चालू वर्स के लिए विकास दर्का सारे 6% से बराकर 7% कर दिया गया है और इस चालू वर्स के लिए CPI मुद्रा स्फिती का 5.4% पर बनाए रखा गया है तो चलें नेक्स्ट क्वेशन नमबर 5 में चलेंगे हाली में राष्ट्विय समिक्षा बोर्ड द्वारा किस फिल्म को वर्स 2023 की सर्फ्रेश्ट फिल्म खुशित किया गया है संगठन ने घोशना की कि नेशनल बोर्ड औफ रिवियो द्वारा कीलर अफ दफ्लावर मून को सर्फ्रेश्ट चित्रियानी फिल्म का नाम दिया जाएगा पिछले 30 वर्सों में ये NBR की सर्फ्रेश्ट फिल्म की विजयता के आमतवर पर सर्फ्रेश्ट फिल्म के लिए आशकर नमंकर प्राप्त हुआ है जो हर दसक में एक बार को छोड़ कर किया जाता है 2014 में Ammost Violent Year था, 2000 में Quills था और 1998 में Gods and Monsters थे 1980 के दसक में ये बताया जा रहा है कि 1987 की Empire of the Sun और 1983 की Betrial तक्नीकी रूप से दो अशफल रही तो यहाई पॉइंट से याद रखना है कि Killer of the Flower Moon हाली में Best Picture of the National Board of Preview Organization के द्वारा एनॉंस किया गया कि Killer of the Flower Moon को Best Film का दर्जा दिया जाएगा Question No.6 हाली में अमेरीकी विदेश बिभाग द्वारा अंत्राष्ट्री व्रच्चाचार विरोधी चैंपियन प्रुसकार से किसे शमानित किया गया तो राइट अंचोगा निखिल दे को हाली में शमानित किया गया International Anti-Corruption Championship Award by the US State Department के द्वारा तो जानते हैं इसके पॉइंट्स के बारे में भारतिय समाजिक कार्यकरता निखिल देजी को द्वारा और इनके 11 अन्य को सेयुक द्राज अमेरिका के विदेशी बिवाग द्वारा अंतराश्ट्रिये भ्रष्टा चार विरोधी चैंपिन प्रुसकार से समानित किया गया USA Bureau of International Narcotics and Law Enforcement Affairs ने भारत में सरकारी कल्यान योजनाओं में भ्रष्टा चार के खिलाफ समाजिक अंदोलन में उनकी भूमिका को श्विकर किया मजदूर किसान सकती संगठन के शर्षन स्थापक के रूप में निखिल देगे परियासों में से राजस्थान में सरकारी योजनाओं में जबाब देही और पारदरस्थी बढ़ी है अंतराष्ट्रिय भ्रष्टाचारी ब्रोधी चैंपियन प्रुषकार ACCA उन लोगों को मान्यता देता है जो जबाब देही और पारदरस्था को बढ़ावा देने के लिए काम करता है 2021 में अंतराष्ट्रिय भ्रष्टाचार ब्रोधी चैंपियन प्रुषकार लाँच किया गया और हाली में निखिल दे को समानित किया गया तो राइटन सुझागा अर्मेनिया में अर्मेनिया में हाली में जूनियर वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनसिप 2023 का अनावरन हुआ और अकांच्छा 70 किलोग्राम में सांधार प्रजर्शन किया और श्वर्ण पदक दीते फाइल ने फाइनल में आर्मेनिया के पेट्रो सियन हेगीन को हरा कर भारत को प्रतिष्ठित चैंपियंशिप पे पहला श्वर्ण पदक दिलाया तो यह पॉइंट सियाद रखेगा कि ह इंडिया के दौरा नेक्स्ट नबर एट में चलेंगे हाली में अंतराष्ठिय नागरिक उडियन दिवस 2023 कब मनाया गया तो राइटन सुझेगा साथ दिसंबर साथ दिसंबर को हर वर्स इंटरनेशनल सीविल एपियेशन डेज सेलिब्रेट किया जाता है तो जानते हैं इ इस वर्स का महश्रोव वैश्विक विमानन विकास के लिए उन्नत नवाचार की थीम पर अधारित है यानि इंटरनेशनल सीविल एपियेशन डे हर वर्स साथ दिसंबर को मनाया जाता है इसका थीम हमको इंपोर्टेंट है याद रखना कि इस वर्स का थीम क्या है तो एड साथ परे विमानन छेत्र को आगे बढ़ाना और सुधारने के लिए नवीन विचारों और तक्निकी सफलताओं को पता लगाने और उन्हें लागू करने की प्रतिबदता है नवाचार पर ध्यान विमानन की सुरक्षा दक्षता और स्थिर्ता में सुधार के लिए चल रहे पर याशो के अनुरूप है तो यह पॉइंट सियाद अखना है क्योंकि इक्साम में डार्ट कोईशन आते हैं इंपोर्टन डे से तो इंटरनेशनल शिविल अविशन डे साथ देसंबर को सेलिब्रेट के जाता है थीम क्या है तो एडवांस इनोवेशन फॉर ग्लोबल प्रश्ण के बदले नगत देने के आरोप में हाली में किशे लोक्षवा से निस्कासित कर दिया गया तो राइट अंस तो महुआ मोहत्रा को हाली में एक्स्पेल्ट कर दिया गया निस्कासित कर दिया गया लोक्षवा से तो किसलिए तो कैस फॉर क्वेरी चार्ज के लिए इनको निस्खासित कर दिया गया, यानि प्रश्ण के बन्दे नगत देने के आरोप में मववा मोहित्रा को निस्खासित कर दिया गया है, लोग शबा से। मववा मोहितरा को निश्काशित करने की शिफारिस करने वाली एथिक्स कमिटी की रिपोर्ट 8 दिसंबर 2023 को पेस की गई और कुछी घंटों के भीतर उन्हें निश्काशित कर दिया गया। कॉंग्रेश और त्रिनमूल दोनों ने रिपोर्ट का अध्यन करने के लिए और समय मांगा मववा मोहितरा के निश्काशन के पक्ष में मत्तान करने के बाद त्रिनमूलनेता ने लोकशवा के बाहर अपना ब्यान पढ़ा और यह दोराते हुए कि यह कंगारू अधालत का आचरन था मववा मोहितरा ने कहा कि नगदी का कोई शबूत नहीं था तो यह और कोईशन्स इसू के लिए इनको यहां से निश्काशित कर दिया गया है यह पॉइंट सियाद रखिएगा टेली कंटरफर्स का लाज कोईशन में चलेंगे हाली में ब्रिटिज सरकार द्वारा बीबी सी करने अध्यक्ष किसे निफ्ट किया गया तो राइट इंस्प्र दॉक्टर शमीर शार को हाली में नया चेर्मेर बनाया गया है बीबी सी का तो जानते हैं इसके पॉइंट्स के बारे में भरतिय मूल के मीडिया कारेकारी दॉक्टर शमीर शार को बीबी सी के नए प्रमुक के रूप में प्रिटिस सरकार का पशंदीदा उमीदबार घोश जी ने 1960 में इंग्लेंड आय और पहले बिबिशे में शम शमाईक मामले और राजनिती कारेकरम के प्रमुक थे। एक शुतन टेलिविजन और रेडियो प्रोडक्शन कंपनी जुनिपर के सीई ओ और मालिक साह ने 2007 और 2010 के बीच बिबिशी के गैर कारेकारी निर्देशक के र अनुशार हाल ही में ये पॉंट से में याद रखनावा कि इंडियन और इजिन के मेडिया एक्जेक्यूटिव डॉक्टर शमीर शाह को बीविसी का नया चेर में निक्ट किया गया। डिविजन बैच में चलते हैं 9 दिसंबर 23 इसके सारे के इंटिपर्स को डिविजन मोड Q3. हाली में टाइम के 2023 एथिट अप दे इयर से लियोनल मेशी को शमानित किया गया। Q4. हाली में पारिज जम्मू और कश्मीर पुनर गठन विदेहक 2023 के अनुसार जम्मू और कश्मीर विधान सभा में कितने सीटी होंगे तो 114 सीटे होंगी। Q5. हाली में सियाचिन में टैनात होने वाले पहले चिकिसा अधिकारी कौन है तो कैप्टेन गीति का कॉल Q6. हाली में इंटरपूल की 91 महासभा कहां आयोजित की गई तो वेना में इसका आयोजन हुआ Q7. हाली में AI मोडल जेमिनी किसने लाँच किया तो गूगल के दोरह इसे लाँच किया गया Q8. Q9. किस राज की लाकाडोंग हल्दी को भौगोलिक संक्रत मिला तो मेघाले राज की लाकाडोंग हल्दी को G.I.T. से समानित किया गया Q9. में जोरब के नए मुकमंतरी के रूप में लाल दोहमा जी ने पत्त लिया है जो ZPM पाटी से विलॉंग करते हैं तो आज का क्वेशन क्या है कौन सा देश ब्रिटिस इंडियन आर्मी मिमोरियल बनाने के लिए तयार है विच कंट्री इस सेट टू बिल्ड ब्रिटिस इंडियन आर्मी मिमोरियल अप्शन A USA, अप्शन B चर्मनी, अप्शन C स्कॉटलेंड, अप्शन D फ्रांस एंसर कमेंट वक्ष में देना होगा तो चलिए कुछ इंट्रेस्टिंग फैक्ट की और आगे बढ़ते हैं भाग 9B, भाग 9B में cooperative societies के बारे में डिस्क्राइब किया गया जिसमें आर्टिकल 243 जैड एच से लेके 242 जैड टी तक होगा भाग 10 में उल्ले किया गया है schedule and tribal areas के बारे में इसमें आर्टिकल 244 से लेके 244 ए तक add किया गया है भाग 11, भाग 11 में relation between union and states के बारे में इसमें आर्टिकल 245 से लेके 263 तक उल्ले किया गया है भाग 12 में बताया गया है finance, property, contracts and suits के बारे में इसमें आर्टिकल 264 से लेके 301 तक इसमें ये point चाद रखना होगा कि भाग 12 में जो हमारे fundamental rights थे यानि मौली कथिकारते हमारे properties को लेकर उसको वहां से हटा कर भाग 12 में add कर दिया गया है और किस संसोधन के दौरान तो भाग 12 में add किया गया है financial हमारे properties rights के बारे में right to properties article 300A में इसे add किया गया है तो यहां तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much guys वीडियो को जादे से जादा हो सके तो like share और subscribe करें ताकि और भी content आपके पास पहुँच सके जैहिन जै भारत दोस्तों